अरब सागर में अपना जल ले जाने वाली नदियाँ कौन सी है? माही, पश्चिमी बनास, साबरमती, ये अरब सागर की ओर अपना जल ले जाने वाली नदियाँ हैं, तो ये इसका ऑप्शन राइट है। दूसरा है बनास, पार्वती, काली सिंध, ये बंगाल की खाड़ी में अपना जल ले जाने वाली नदियाँ हैं। घग्गर, कांतली, रूपारेल, ये अंतःप्रवाही या आंतरिक अपवाह तंत्र की नदियाँ हैं। बाणगंगा, मेढा और साबी, ये भी आंतरिक अपवाह तंत्र की नदियाँ हैं। नेक्स्ट है चंबल नदी के से संबंधित अनुचित विकल्प कौन सा है? कि तीन विकल्प जो है वो उचित हैं और एक अनुचित है। पहला है इसका उद्गम विंध्याचल पर्वत से होता है और अंत यमुना नदी में होता है। दूसरा है चित्तौड़ के चौरास भैंसरोडगढ़ से राज्य में ये प्रवेश करती है। तीसरा बनास, बेड़च, कोठारी, पार्वती, काली सिंध इसकी सहायक नदियाँ हैं, ये भी सही है। जो चौथा ऑप्शन है वही अनुचित विकल्प है। इसका बहाव क्षेत्र चित्तौड़, कोटा, बूंदी, सवाईमाधोपुर, करौली और भरतपुर ना होकर धौलपुर है। धौलपुर के बाद ये यूपी में प्रवेश कर जाती है और यमुना से मिल जाती है, तो यही इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है बनास नदी से संबंधित गलत कथन कौन सा है? इसमें भी तीन सही हैं, एक गलत है। पूर्णतः बहाव की क्षेत्र बहाव की दृष्टि से ये राजस्थान की सबसे बड़ी नदी है। उद्गम इसका राजसमंद के खमनोर की पहाड़ियों से होता है। इसकी सहायक नदियाँ मैनाल, खारी, कोठारी, मीठड़ी हैं। यही गलत कथन है, क्योंकि खारी और मीठड़ी जो है वो लूणी की सहायक नदियाँ हैं। इसका उद्गम ये कौन कौन से जिलों में प्रवाहित होती है? चित्तौड़, भीलवाड़ा, टोंक, सवाईमाधोपुर और सवाईमाधोपुर में ये चंबल से मिल जाती है रामेश्वर नामक स्थान पर। नेक्स्ट है लूणी नदी से संबंधित सत्य कथन कौन सा नहीं है? लूणी का उद्गम अजमेर के गोविंदगढ़ के निकट सरस्वती और सागरमती दो धाराओं के मेल से होता है। बालोतरा तक तो इसका जल मीठा होता है और बाद में खारा हो जाता है, इसलिए इसको मीठी खारी नदी भी कहा जाता है। इसकी सहायक नदियाँ हैं जोजड़ी, सुकड़ी, सागी, गुइया, बांडी, जवाई, खारी, मीठड़ी, ये इसकी सहायक नदियाँ हैं।
बहाव क्षेत्र नागौर, पाली, जोधपुर के बाद कच्छ के रण में लुप्त हो जाती है, यही सत्य कथन नहीं है। जोधपुर के बाद में ये जाती है बाड़मेर, बाड़मेर के बाद में जाती है जालोर और उसके बाद में ये कच्छ के रण में मिल जाती है। तो ये जालोर के बाद में मिलती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों में से उचित कथन नहीं है, मतलब जो गलत कथन है उसके बारे में बताना है। पहला है, माही का उद्गम विंध्याचल पर्वत से होता है तथा इसकी समाप्ति खंबात की खाड़ी में होती है। बाणगंगा, जिसको अर्जुन की गंगा कहा जाता है, इसका उद्गम बैराट की पहाड़ी जयपुर से होता है। घग्गर का उद्गम शिवालिक श्रेणी से होता है और ये राजस्थान में गंगानगर जिले में प्रवेश करती है। यही कथन इसका उचित नहीं है। ये गंगानगर में नहीं बल्कि हनुमानगढ़ जिले में प्रवेश करती है। बाणगंगा नदी का जो पानी है वो घना राष्ट्रीय पक्षी विहार में नम भूमि का निर्माण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबल व माही परियोजना से संबंधित सत्य कथन कौन सा नहीं है? इसमें भी जो असत्य है वो बताना है। इसमें है पहला, चंबल राजस्थान व गुजरात की संयुक्त परियोजना है। जो चंबल नदी घाटी परियोजना है ये राजस्थान गुजरात की संयुक्त परियोजना है और इस पर चार बाँध बने हुए हैं। गांधी सागर तो मध्य प्रदेश में, इसका राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर, कोटा बैराज, ये चार बाँध बने हुए हैं। माही जो है वो राजस्थान व गुजरात की संयुक्त परियोजना है। इसमें इससे सिंचाई, पेयजल व जल विद्युत की सुविधा राजस्थान को प्राप्त होती है। तो इसमें असंगत कथन जो सही नहीं है वो है ऑप्शन फर्स्ट। जो चंबल नदी घाटी परियोजना है ये राजस्थान व गुजरात की ना होकर राजस्थान और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। बाकी तीनों ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट है, बिसलपुर परियोजना व सरदार सरोवर परियोजना से संबंधित गलत कथन कौन सा है? बिसलपुर परियोजना टोडा राय सिंह में बनास नदी पर निर्मित की गई है, ये बिल्कुल सही है। यह जयपुर, अजमेर, टोंक जिलों को पेयजलापूर्ति करती है। कौन सी? बिसलपुर परियोजना, ये भी सही है। सरदार सरोवर परियोजना है ये गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है।
इससे जैसलमेर व बाड़मेर जिला सिंचाई व पेयजल प्राप्त करते हैं। तो ये इसमें जैसलमेर नहीं बल्कि जालोर और बाड़मेर जिलों में ये सिंचाई और पेयजल उपलब्ध करवाती है। नेक्स्ट है परियोजना और उससे संबंधित जिलों में असंगत कथन कौन सा है? एक साइड में राजस्थान की परियोजनाएँ दे रखी हैं, दूसरे साइड में उससे संबंधित जिला। जाखम परियोजना राजसमंद, सोम कमलांबा सिंचाई परियोजना डूंगरपुर, मानसी वाकल परियोजना उदयपुर, जवाई परियोजना पाली। तो इसमें जो असंगत है वह ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट, जाखम जो परियोजना है वो प्रतापगढ़ की है, ना कि राजसमंद की। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से असंगत विकल्प कौन सा है? झीलों की नगरी उदयपुर को कहा जाता है। जयसमंद झील का निर्माण गोमती नदी पर करवाया गया है। विश्व की मीठे पानी की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील जयसमंद है। जयसमंद झील का निर्माण रा, मेवाड़ राणा संबंध सिंह ने ना करवाकर जय सिंह ने करवाया है। तो यही ऑप्शन इसका असंगत है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से खारे पानी की झील कौन सी नहीं है? पोखरण, फलोदी, पंचपदरा, ये तो खारे पानी की झीलें हैं। मीठे पानी की झील है कायलाना। नेक्स्ट है, निम्नलिखित झीलों के बारे में उचित कथन नहीं है। कौन सा गलत कथन है? पुष्कर झील धार्मिक दृष्टि से निर्मित एक प्राकृतिक झील है। आबू की नक्की झील सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है। राजसमंद झील के दक्षिणी भाग को नौचौकी कहा जाता है। डूंगरपुर की गेप सागर जो झील है वो मीठे पानी की झील है। तो इसमें ऑप्शन थर्ड रॉन्ग होगा। इसमें क्या गलती है? ये दक्षिणी भाग नहीं बल्कि उत्तरी भाग को नौचौकी की पाल कहा जाता है। राजस्थान में मानसून का जुआ किसे कहा जाता है? तो जो कृषि है उसको राजस्थान में मानसून का जुआ कहा जाता है। राजस्थान को खनिजों का अजायब घर कहा जाता है और राजस्थान की नदी घाटी परियोजनाओं को जवाहरलाल नेहरू ने आधुनिक भारत के मंदिर कहा है। नेक्स्ट है, रबी की फ़सल कौन सी है? रबी की फ़सल की बुआई सर्दियों में शुरू होती है अक्टूबर नवंबर में और मार्च अप्रैल में इसकी कटाई होती है। इसमें कपास, सरसों, ज्वार ये जो है।
कपास, ये क्वेश्चन था रबी की फसल नहीं है। कपास, सरसों, ज्वार। जो सरसों है वो रबी की फसल है। ज्वार और कपास जो है वो खरीफ की फसलें हैं और जो तिल है ये भी खरीफ की फसल है, ये नहीं नहीं बल्कि इसमें रबी की फसल है सरसों। ये इसका राइट ऑप्शन होगा। बाकी तीनों खरीफ की फसलें हैं। खरीफ की फसलों में ज्वार, बाजरा, मूंग, कपास, गन्ना, मूंगफली, तिल, चावल ये आते हैं। और रबी की फसलों में गेहूं, जौ, चना, सरसों ये आते हैं। नेक्स्ट है, राजस्थान में कृषि के पिछड़ेपन का प्रमुख संगठनात्मक कारण क्या है? जो पहला है पुरानी तकनीक से कृषि, ये आर्थिक कारण है। आर्थिक कारण और कौन कौन से हैं? किसानों की निर्धनता और उपज का कम मूल्य और कृषि में सिंचाई के साधनों का अभाव, उत्तम खाद बीज की कमी, ये पुरानी तकनीक से कृषि। और ये सारे क्या है? आर्थिक कारण। मृदा का अपवर्धन और बार बार सूखा, ये प्राकृतिक कारण है। इसमें और कौन सा आता है? रेतीली व बंजर भूमि भी प्राकृतिक कारण है। जो संगठनात्मक कारण है वो है भूस्वामित्व की समस्या। नेक्स्ट है, राजस्थान में कृषि से संबंधित असंगत कथन कौन सा है? पहला है, जौ व चने के उत्पादन में राजस्थान का दूसरा स्थान है। पहला किसका है? उत्तर प्रदेश का। राज्य में बाजरा, सरसों व ग्वार का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है। गेहूं उत्पादन में गंगानगर राज्य में प्रथम जिला है। दक्षिणी राजस्थान में बाजरा सर्वाधिक बोया जाता है। चौथा ऑप्शन जो डी है वही असंगत है। ये दक्षिणी राजस्थान में नहीं बल्कि पश्चिमी राजस्थान में बाजरा अधिक बोया जाता है। दक्षिणी राजस्थान में तो मक्का अधिक बोया जाता है। नेक्स्ट है, राज्य में सर्वाधिक सिंचाई किनके द्वारा की जाती है? कुएं व ट्यूबवेल से छियासठ परसेंट सिंचाई की जाती है। नहरों से की जाती है तैंतीस परसेंट, तालाब से की जाती है एक परसेंट के आसपास। तो इसका राइट ऑप्शन है कुएं व ट्यूबवेल।
नेक्स्ट है, राज्य की बीसवीं पशु गणना जो कब हुई थी? 2019 में, उसके आधार पर सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई है। ऊँट व गधों की संख्या में तो चिंताजनक कमी हुई है। भेड़ व बकरियों की संख्या में कमी आई है। गाय व भैंस की संख्या में मामूली वृद्धि दर्ज की गई है। जो पोल्ट्री फार्म है, जो मुर्गी फार्म है, उसमें तेजी आई है। किस खनिज के उत्पादन में राज्य का एकाधिकार है? सीसा जस्ता, जिप्सम व चांदी, संगमरमर। तो इसका राइट ऑप्शन है उपयुक्त सभी। नेक्स्ट है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम से संबंधित सही कथन नहीं है। यह बच्चों का शिक्षा प्राप्त करने का कानूनी अधिकार है, बच्चों का ये कानूनी अधिकार है। और बच्चों को विद्यालय में प्रवेश दिलाने का अभिभावक का ये कर्तव्य है, ये भी सही है। शाला दर्पण पोर्टल पर बच्चों की उपलब्धियों को दर्शाया जाता है, ये गलत है। शाला दर्पण जो पोर्टल है उसमें राजस्थान के जो विद्यालय हैं उनकी स्थितियों को दर्शाया जाता है। छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार प्रदान करता है ये, ये भी सही है। नेक्स्ट है, राजस्थान की पुरुष साक्षरता का प्रतिशत 2011 की जनगणना के अनुसार कितना है? बावन पॉइंट एक दो प्रतिशत महिला साक्षरता, उन्यासी पॉइंट एक नौ प्रतिशत ये पुरुष साक्षरता है, छियासठ पॉइंट एक एक प्रतिशत ये राजस्थान की कुल साक्षरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्रों में एक हजार की आबादी वाली जगह कौन से केंद्र बनाए गए हैं? तो जहाँ एक हजार की आबादी की जनसंख्या रहती है वहाँ उप स्वास्थ्य केंद्र बनाए जाते हैं, और जहाँ तीस हजार तक की आबादी की जनसंख्या रहती है वहाँ प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बनाए जाते हैं, और जहाँ आबादी एक लाख हो जाती है वहाँ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट है, आयुर्विज्ञान केंद्र किन जिलों में नहीं है? आयुर्विज्ञान केंद्र जो है वो छह जिलों में ही बनाए हुए हैं। जयपुर व जोधपुर में है, अजमेर कोटा में है, बीकानेर उदयपुर में है।
ये जो हैं ये छहों संभाग में ये दे रखे हैं, बस एक भरतपुर संभाग में आयुर्विज्ञान केंद्र नहीं है। तो इसका राइट ऑप्शन होगा झालावाड़ व गंगानगर में नहीं है। नेक्स्ट है, राज्य में मुख्यमंत्री राजश्री योजना का संबंध किससे है? बालिका शिक्षा से, स्वास्थ्य सेवा से, या बैंक से, या डाक सेवा से? तो इसका संबंध स्वास्थ्य सेवा से है। नेक्स्ट है, बैंक से संबंधित अनुचित कथन कौन सा है? बैंक जो है वो मुद्रा के लेन देन द्वारा ब्याज प्राप्त करते हैं। सभी बैंक एसबीआई के अधीन कार्य करते हैं, तो ये एसबीआई के अधीन नहीं बल्कि आरबीआई भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अधीन कार्य करते हैं, यही अनुचित है। बैंक ग्राहक को लॉकर की सुविधा प्रदान करता है और जरूरतमंद को ब्याज पर ऋण प्रदान करता है। नेक्स्ट है, राज्य में सड़क परिवहन से संबंधित सही कथन नहीं है। राज्य में सड़कों की सड़कों की सर्वाधिक लंबाई जोधपुर में और सबसे कम लंबाई धौलपुर में है। एन एच पंद्रह जो है वो राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग है और एन एच इकहत्तर बी जो है वो राज्य का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है। राज्य सड़क परिवहन निगम की स्थापना एक अक्टूबर उन्नीस सौ चौंसठ को हुई। तो इसमें उपयुक्त सभी विकल्प जो हैं वो सही हैं, कोई भी विकल्प गलत नहीं है। नेक्स्ट है, राज्य परिवहन सेवा से संबंधित उचित विकल्प नहीं है। पहला है, पहली रेल आगरा फोर्ट से बांदीकुई के बीच अप्रैल अठारह सौ चौहत्तर को चली थी, ये सही है। एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा सांगानेर जयपुर में है, ये सही है। रेलवे के दो जोन व पाँच मंडल बने हुए हैं, ये भी सही है। दो जोन कौन कौन से हैं? एक तो उत्तरी पश्चिमी रेलवे और एक पश्चिमी मध्य रेलवे। पाँच मंडल कहाँ कहाँ हैं? ये हैं जयपुर, जोधपुर, अजमेर, बीकानेर, कोटा। ये उदयपुर और भरतपुर संभाग में नहीं बनाए गए हैं, बाकी पाँचों संभागों में ये मंडल बने हैं। जो विकल्प गलत है वो है चौथा। भारत का सबसे बड़ा रेलवे मॉडल कक्ष जोधपुर के पश्चिमी रेलवे प्रशिक्षण केंद्र में बना है, तो ये जोधपुर में नहीं उदयपुर में बना हुआ है। नेक्स्ट है, भारतीय वायुसेना के अधीन राज्य का कौन सा हवाई अड्डा नहीं है?
जो फलोदी व रातानाडा है, फलोदी रातानाडा ये भी वायुसेना के अधीन है। सूरतगढ़ व बाड़मेर ये भी वायुसेना के अधीन है। कोटा व अजमेर ये वायुसेना के अधीन नहीं है। बीकानेर और जैसलमेर भी वायुसेना के अधीन है। नेक्स्ट है, कजली या सातुड़ी तीज या बड़ी तीज कब मनाई जाती है? चैत चैत्र शुक्ल तृतीया को तो गणगौर मनाई जाती है। श्रावण शुक्ल तृतीया को छोटी तीज मनाई जाती है। चैत्र कृष्ण अष्टमी को शीतलाष्टमी का त्यौहार मनाया जाता है। भाद्रपद कृष्ण तृतीया को कजली तीज, बड़ी तीज या सातुड़ी तीज मनाई जाती है। नेक्स्ट है केला देवी का मेला, जिसे लक्खी मेला भी कहा जाता है, ये कब बढ़ता है? चैत्र शुक्ल अष्टमी जो है, इस दिन केला देवी का मेला बढ़ता है। चैत्र शुक्ल एकादशी को महावीर जी का मेला बढ़ता है। वैशाख शुक्ल तृतीया को आखा तीज या अक्षय तृतीया मनाई जाती है। कार्तिक पूर्णिमा को पुष्कर का मेला बढ़ता है। नेक्स्ट है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स कहाँ लगता है?